हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। तो इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि Free Fire Khelte Samay आप कैसे WhatsApp का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं, मैं WhatsApp में किसी भी चैट को डिलीट कर सकता हूं, किसी के भी साथ भी ऐसे करके मैसेज कर सकता हूं, उसको टैप करके जो भी मुझे टाइप करना है। और उसके बाद गेम खेलते समय जैसे कस्टम में मुझे अपने किसी दोस्त को बुलाना है या कुछ भी इंपॉर्टेंट मैसेज करना है, वो मैं कर सकता हूँ। काफ़ी सारे लोगों के साथ ये होता है कि गेम खेलते समय वो डायरेक्ट WhatsApp को ओपन करते हैं, जिससे Free Fire कई बार बंद हो जाता है। तो मैं आपको इस वीडियो में कुछ ऐसा शॉर्टकट बताऊंगा जिससे आप गेम खेलते समय भी WhatsApp का यूज़ कर पाएंगे, या फिर हो सकता है Instagram का या फेसबुक का, सबका सेम ही है। और मैं आपको एक नहीं बल्कि दो दो सेटिंग बताने वाला हूँ। मतलब पहला सेटिंग अगर नहीं मिलेगा आपके फ़ोन में तो दूसरा सेटिंग काम करेगा। तो बस आपको इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखना है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नया रहे तो और भी ऐसे Free Fire के इंफॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो गेम खेलते समय आप WhatsApp का दो तरीकों से यूज़ कर सकते हैं। पहला जो आप मेरे सामने देख रहे हो ये है फ्लोटिंग विंडो। इसमें आप WhatsApp को कहीं भी लेफ्ट राइट इधर उधर घुमा के ले जा सकते हैं, जहाँ पर भी आपको रखना है। एंड इसका साइज भी आप एडजस्ट कर सकते हो, ऐसे करके छोटा बड़ा जितना भी आप करना चाहे वो कर सकते हैं। और अगला जो तरीका है वो है स्प्लिट स्क्रीन। अभी यहाँ पर आप देखिए, मैं आधे स्क्रीन में Free Fire चला रहा हूँ। Free Fire में भी मैं ऐसे करके कुछ भी कर सकता हूँ। यहाँ पर कुछ लाना चाहता हूँ तो इसमें स्क्रीन आधा आधा दो भागों में बढ़ जाता है। और WhatsApp का भी मैं यूज़ कर सकता हूँ, मतलब WhatsApp में जो चाहे वो मैं चैटिंग कर सकता हूँ। और जो फ्लोटिंग विंडो था उसमें WhatsApp एक छोटा सा अलग सा विंडो ओपन होता है और उसको लेफ्ट राइट जहाँ भी ले जाना चाहते हैं वो ले जा सकते हैं। तो जिसके फ़ोन में जो सेटिंग रहेगा आप उसको यूज़ करना। मैं दोनों सेटिंग को बताऊंगा कि दोनों सेटिंग को कैसे ढूंढते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के सेटिंग पे आना होगा। तो चलो अभी भाई हम चलते हैं, इसको बंद कर देता हूँ पहले तो मैं। तो अभी हम इसको सिंपल से क्लोज करते हैं गेम को। तो अभी मैं यहाँ पर इसको कट कर दिया। अभी हम आ गए फ़ोन के होम स्क्रीन पे। तो यहाँ पर आपको ढूंढना पड़ेगा, अलग-अलग फ़ोन में अलग-अलग नाम से रह सकता है, लेकिन मैं कोशिश करूँगा बहुत अच्छा तरीका ढूंढने का, मतलब अलग-अलग नाम से मैं बताऊँगा आपको कैसे सर्च करना है। तो यहाँ पर आप सबसे पहले सर्च में आना, यहाँ पर आपको लिखना है साइड बार। जैसे कि मैंने अभी लिखा साइड, ये साइड आ गया और उसके बाद बार, देखो साइड बार आ गया। साइड बार नाम से सभी फ़ोन में लगभग रहता ही है, चाहे वो रियलमी हो। और मेरा जो फ़ोन है भाई ये रेडमी का है, मतलब पोको का है, तो पोको को रेडमी बनाता है। तो इसमें हाइपर ओएस है अभी लेटेस्ट एम आई यू आई का। तो अभी यहाँ पर देखिए मेरे में साइड बार आ चुका है और साइड बार में यहाँ पर बोला जा रहा है कि आपके में एक लाइन टाइप का रहेगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसको मैं ऐसे खींचूंगा ना तो ये यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर कोई सा भी एप्लीकेशन मैं प्लस में क्लिक करके ऐड कर सकता हूँ और जैसे इसको मैं टैप करूँगा उसके बाद कहीं पर भी आप रहो, मतलब गेम में रहोगे तो भी आप इसका यूज़ कर सकते हो और गेम पे नहीं रहोगे तो भी आप इसका यूज़ कर सकते हो। मतलब ये साइड बार बस साइड को खींचने वाला है। ये जो आप देख रहे हो ना, ये छोटा सा विंडो जैसे हुआ है, इसको बोलते हैं फ्लोटिंग विंडो। मतलब जो टेक्नोलॉजी है ये फ्लोटिंग विंडो का है। तो आप इसको किसी भी ऐप में यूज़ कर सकते हो, ज़रूरी नहीं है गेम में ही करो। तो साइड बार के जरिए आप फ्लोटिंग विंडो को एक्टिवेट कर सकते हैं। तो पहला तो ये तरीका हो गया। इसको मैं ऐसे डॉट पे क्लिक करूँगा तो इसको मैं स्प्लिट स्क्रीन में भी चेंज कर सकता हूँ, मतलब आधे स्क्रीन में ऐसे करके ये आधा सेटिंग हो जाएगा आधा ये हो जाएगा और ऐसे खींचने में बड़ा हो जाएगा। एंड इसमें कुछ छोटे मोटे सेटिंग भी दिए होते हैं, जैसे ऑलवेज शो रखोगे तो ये जो स्लाइड बार है ये भी गायब हो गया, लेकिन अगर ऐसे मैं चालू रखूंगा तो ये हमेशा ऐसे देखो राइट साइड में देखो एक लाइन जैसा है, इसको खींचने पर ही ये आएगा, ठीक है ना, खींचने पर आता है साइड बार। और बस आपको इतना ही करना है इस यहाँ पर। तो इस सेटिंग को पहले सर्च करना, ढूंढना, अगर एक्टिवेट नहीं होगा तो फिर एक्टिवेट करना। अब जैसे कि मान लो साइड बार आपके में नहीं मिल रहा है तो स्प्लिट स्क्रीन सर्च करो, S P L I T split screen. तो मेरे में स्प्लिट स्क्रीन नाम से कोई भी सेटिंग नहीं है, लेकिन उसको शॉर्टकट के जरिए मैं यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। तो ऐसा सेटिंग बहुत सारे फ़ोन में होता है, ऐसा नहीं कि मेरे में नहीं है तो आपके में भी नहीं रहेगा, बहुत सारे फ़ोन में रहता है। अब मैं आपको कुछ और भी शॉर्टकट बताता हूँ। ये जो स्प्लिट स्क्रीन होता है, फ्लोटिंग विंडो होता है, इसको कैसे आप चालू कर सकते हैं। देखो जैसे बहुत सारे ऐप्स को आप ओपन करके रखोगे तो ऐसा मिनिमाइज में रहता है, है ना। तो आप इसको ऐसे किसी भी ऐप को ऐसे करके लॉन्ग प्रेस करना, या फिर लॉन्ग प्रेस का ऑप्शन जैसे नहीं आ रहा है तो यहाँ पर एक थ्री डॉट का ऑप्शन आता है, अलग अलग फ़ोन में यहाँ पर ये मिनिमाइज का ऑप्शन है, अलग अलग ऑप्शन दिखेगा। तो ऐसे लॉन्ग प्रेस करके रखना, यहाँ पर आपको मिलेगा एक, यहाँ पर देख सकते हो ये फ्लोटिंग विंडो है, और ये वाला जो देख रहे हो ना ये आधा आधा दो भागों में बटा है, ये स्प्लिट स्क्रीन है। तो आप इसको स्प्लिट स्क्रीन में रखना चाहते हैं तो डायरेक्ट ऐसे करके दबाओ और अगले एप्लीकेशन को टैप करो, आधे आधे में बढ़ जाएगा। जैसे कि मान लो आप स्प्लिट स्क्रीन में यूज़ नहीं करना चाहते, विंडो वाला मोड लाना चाहते हैं, तो वही है, फिर आप वापस से ऐसे मिनिमाइज में आ जाओ और उसके बाद लॉन्ग प्रेस करो और यहाँ पर विंडो वाले मोड को टैप कर दो। तो यहाँ पर देख सकते हो फ्लोटिंग विंडो आ चुका है। अब चलो मैं गेम के अंदर भी इसे अलग तरीके से लाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो देखो मेरे में तो साइड बार इनेबल है, मैं ऐसे करके खींचूंगा ना तो ये आ जाएगा। देखो मैं राइट साइड खींच रहा हूँ और ये साइड बार आ चुका है। यहाँ ये तो गेम टर्बो आप देख रहे हो ये अलग है, इसमें एप्लीकेशन यूज़ नहीं कर सकते, ये बस ऐसे दिखाने वाला रहता है। जो आप यहाँ पर देख रहे हो ना ये ऊपर नीचे कर रहा हूँ, ये है हमारा साइड बार। यहाँ पर से कोई भी एप्लीकेशन को मैं यूज़ करूँगा ये फ्लोटिंग विंडो में ऐसे करके ओपन हो जाएगा। तो ऐसे करके आप सबसे पहले तो राइट साइड को ऐसे करके अब खींचिए या फिर लेफ्ट साइड को ऐसे करके खींचिए, जहाँ पर भी आप खींचना चाहते हैं पूरा खींचते रहिए, ऊपर नीचे लेफ्ट राइट जिधर भी खींच रहे हो, कहीं ना कहीं से तो साइड बार इनेबल होगा, साइड बार इनेबल होगा, वहाँ से आप स्प्लिट स्क्रीन या फिर आपके में फ्लोटिंग विंडो है जो यूज़ करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। तो गाइस मैंने कोशिश किया है जो भी whatsapp को यूज़ करने का शॉर्टकट तरीका है वो आपको मैं कंप्लीट समझा सकूँ, बता सकूँ। अगर आपको समझ में आया, अगर आपके फ़ोन में ये सेटिंग मिल रहा है, आपको यूज़फुल लग रहा है वीडियो, तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट में बताइए वीडियो कैसा लगा। मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.